नमस्कार, आप देख रहे हैं news29 india. मैं हूं पूजा और आइए नजर डालते हैं news29 india की इस खास पेशकश पर। राहुल गांधी के आने का रास्ता देख रहे हैं अफीम के तस्कर। मंदसौर में छिपे बैठे तस्कर congress के अध्यक्ष राहुल गांधी की सभा होने का इंतजार कर रहे हैं। कब राहुल गांधी यहां आए और कब अफीम का डोडा चूरा मंदसौर के बाहर ले जाने का मौका। आप सोच रहे होंगे कि राहुल गांधी और अफीम का आपस में क्या रिश्ता है, तो हम आपको बताते हैं कि अफीम के तस्कर क्यों राहुल गांधी का रास्ता देख रहे हैं। मंदसौर अफीम उत्पादन के लिए पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। अफीम पौधा एकमात्र ऐसा पौधा है जिसका हर अंश नशे के उपयोग में आता है, फिर चाहे इसका फूल हो या फिर पत्ती या डंठल। अफीम निकालने के बाद उसके फल को डोडा कहा जाता है। मंदसौर में अफीम निकाली जा चुकी है और इसके खाली फल यानी डोडा अफीम उत्पादक किसानों के घर में पड़ा है। यह डोडा चूरा भी नशे का काम करता है। इस डोडे को पानी में उबाल लिया जाता है। उबलने के बाद यह पानी काला हो जाता है। इस पानी को पीने से अफीम का नशा आता है और इस डोडे की बहुत मांग होती है। इसकी बिक्री प्रतिबंधित होने से इस समय मंदसौर में हजारों क्विंटल डोडा चूरा गोदामों में पड़ा है। मात्र डेढ़ सौ रुपए किलो वाला यह डोडा चूरा पंजाब और हरियाणा क्षेत्र में पाँच से दस हजार रुपए किलो में बिकता है। पंजाब और हरियाणा डोडा चूरा के नशे की लत में डूब चुके हैं। यहाँ इसकी बारह महीने भारी मांग है। पूरे मंदसौर में इसके तस्कर घात लगाए बैठे हैं कि कैसे मौका मिले और डोडा चूरा को मंदसौर के बाहर ले जाए। मंदसौर में प्रतिदिन कई वाहन डोडा चूरा ले जाते वक्त पकड़े जा रहे हैं। बड़े तस्कर तो किसी बड़े मौके की तलाश में हैं। पिछले साल 6 जून को मंदसौर में किसान आंदोलन हुआ था। इस आंदोलन के दौरान यहां बड़े पैमाने पर तोड़फोड़ और आगजनी हुई, जिससे निपटने के लिए गोलियां चलानी पड़ी और इसमें पांच किसानों की मौत हो गई थी। बस यहीं से इस राजनीतिक आंदोलन में एक नया ट्वीट आता है। यहाँ के जानकार लोगों का कहना है कि पिछले साल हुआ किसान आंदोलन तो शांतिपूर्ण था, उसे हिंसक बनाने का काम अफीम के तस्करों ने किया। आंदोलन के दौरान हुई तोड़फोड़ और आगजनी में मंदसौर में बाहर से आए अफीम तस्करों का हाथ था। मुंह पर पट्टे बांधकर आगजनी करने वाले लोग और कोई नहीं, ये तस्कर ही थे। किसानों को समझ में ही नहीं आया कि सारा घटनाक्रम कैसे घट गया।
भाजपा, congress और प्रशासन के बीच की लड़ाई का फायदा तस्करों ने खूब उठाया और इस खेल को केवल जानकार लोग ही समझ पाए। मंदसौर के हालात बिगड़ने का फायदा इन अफीम तस्करों ने जमकर उठाया। जैसे मंदसौर के हालात बिगड़े, वैसे ही इन तस्करों ने डोडा चूरा से भरे सैकड़ों ट्रक मंदसौर के बाहर कर दिए। स्थानीय प्रशासन लॉ एंड ऑर्डर ही संभालते रह गए। अब आपको राहुल गांधी और अफीम के तस्करों के बीच का संबंध समझ में आ ही गया होगा। अब भी नहीं समझ में आया हो तो आगे हम बताते हैं कि इस बार भी 6 जून को मंदसौर में पिछले साल पुलिस की गोली से मारे गए किसानों की याद में congress अध्यक्ष राहुल गांधी की सभा होने जा रही है और बिल्ली छीका टूटने का रास्ता देख रही है। यानी डोडा चूरा के तस्कर रास्ता देख रहे हैं कि मंदसौर में इस दिन हंगामा हो और तस्कर डोडा चूरा निकाल ले जाएं। तैयारी पूरी है। राहुल की यात्रा को लेकर प्रदेश सरकार की नींद उड़ी हुई है। मंदसौर में यह मामला कई सांप्रदायिक रूप नहीं ले ले, इसके लिए मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 30 मई को मंदसौर की यात्रा कर रहे हैं। आशुतोष वाजपेयी की विशेष रिपोर्ट। इस खास पेशकश में बस इतना ही और खबरों के लिए बने रहिए news29 india के साथ। एक देश सारे प्रदेश।